तो जैसे मेंटेनेस की बात आती है तो हमने जो कैनूला हम यूज करते हैं वो टाइम-टू-टाइम रिप्लेस करते हैं क्योंकि डारेक्ट इंट्रफेस है तो मैक्सिमम एक कैनूला वन मन्त के लिए यूज करना चाहिए उसके बाद बाहर की बाड़ी है जो इसको हम डैम क्ल जैसे एक इस साइड में है और एक इस साइड में तो इसको हमें यहां से ऐसे उपन करना है तो इसको वाश करके आप सुखने के बाद मशीन में बाड़ा इस्टाल कर सकते हैं उसके अलावब कभी भी मशीन यूज करते टाइम उसको बैक में डाल पे वैसे यूज नहीं करत अगर मशीन को अख्शीजन लोड एरी है तो अगर इसके अंदर जैसे सीबेट समने चेन करने है तो उंक्ती लाइफ खत्म हो जाती है तो रिप्लेस कॉलम्स का मैसेज आता है तो उस टाम पे हमें जो सीबेट से होते है मेशीन के बेस में अगर पेशेंट चाहेते हो मतलब कह आधे से यह इक लैच बेटन दिया हुआ है इसको यहां से प्रैस करना है यह प्रिशेंगे तो यह सीधे c-bed है सब्लाप कर दोन पे 4 नहीं होकरि plot abroad सेशीवे में अप गार इसको इसाल सेंगनों कर करने दो तो पेशेंट कूद भी घर पे इसको चेंग सकते है उसके beauty की अ अलार्म्स होते हैं कि लो टेंप्रेचर हाई टेंप्रेचर लो लिक्के आता है उसके इसमें या तो वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं है या फिर मशीन का पैयन गौत नहीं करें तो सर्विस रिक्वाइड हो जाता है तो यह चीजें कुछ जो पेशेंट ने ध्यान में